आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question है आपको यहाँ पे दिया गया है मिथाइल साइक्लोहेक्सेन और B R two in the presence of H nu आपकी रिएक्शन करा रहे हैं। तो ए बन रहा है, फिर अल्कोहलिक क्यू एच बी बन रहा है और ओ एस ओ फोर आपका सी बन रहा है, एच आई ओ फोर से डी बन रहा है। सो डी आपको आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करना अपन को ए बी सी डी में से। सो हम पहले जो B R two in the presence of H nu होता है, सो वो क्या है, बी आर टू ये आपका लिखा हुआ है, एच न्यू के प्रेजेंस में इसका होमोलाइटिक क्लीवेज होता है। क्या होता है होमोलाइटिक क्लीवेज, मतलब आपका जो जो दोनों बी आर है वो एक एक इलेक्ट्रॉन अपना लेकर चले जाएँगे और क्या है बी आर रेडिकल जनरेट करेगा। तो ये जो आपका डेरिवेटिव ऑफ साइक्लोहेक्सेन दिया गया है आपका ये मिथाइल साइक्लोहेक्सेन, सो इसके ऊपर अगर आप बी आर डॉट की रिएक्शन कराते हैं तो होता क्या है कि एच बी आर जो है वो प्रोडक्ट बन जाता है एक जो ये बी आर रेडिकल है इसके प्रेजेंस में एक दूसरा रेडिकल जनरेट हो सकता है। सो आपके कौन-कौन से रेडिकल जनरेट हो सकते हैं, एक तो ये रेडिकल हो सकता है, तो मतलब पॉसिबिलिटी है आपको कौन-कौन से रेडिकल जनरेट होने की। तो एक यहाँ पर रेडिकल जनरेट हो सकता है, फिर आपका एक ये रेडिकल जनरेट हो सकता है, ये वाला रेडिकल। अब एक रेडिकल ये हो सकता है यहाँ और यहाँ, मतलब दोनों क्या है इक्विवेलेंट पोजीशन है, तो मैं एक रेडिकल आपको बना देता हूँ, ठीक। सो आपका एक रेडिकल ये, इसके बाद आपका यहाँ या यहाँ, ये दोनों इक्विवेलेंट पोजीशन है, सो आपका कहीं भी रेडिकल बना दीजिए। सो एक रेडिकल जो है आपका जनरेट हो सकता है इधर, ठीक है, और एक रेडिकल आपके मिथाइल के पैरा पोजीशन पर, सो मिथाइल इधर है, सो एक इधर। सो देखो आपको सभी रेडिकल के मतलब कि आपकी पॉसिबिलिटी पता बता दी कि ये कहाँ कहाँ आपका जनरेट हो सकता है, ठीक है। सो आपका जनरेट होने की बात हुई, ये आपके रेडिकल हो गए। अब देखो यहाँ पर ये जो रेडिकल है, ये, ये और ये, ये तीनों रेडिकल जो हैं ये आपके सेकेंडरी रेडिकल हैं, और सेकेंडरी रेडिकल आपका ये हुआ, इस ये प्राइमरी है और ये हुआ टर्सरी। सो जो रेडिकल की स्टेबिलिटी होती है वो tertiary is greater than secondary is greater than primary. So ये स्टेबिलिटी ऑर्डर आपको याद रखना है। सो आपका ये हो गया। सो टर्सरी रेडिकल जो है मोर स्टेबल है, तो प्रोडक्ट भी उसी का मेजर बनेगा। सो ये टर्सरी रेडिकल आपका क्या हो गया, ये हो गया। इसके बाद जो है एक, एक रेडिकल ने इससे रिएक्शन करके एच बी आर बना दिया और दूसरा रेडिकल जनरेट कर दिया। अब एक जो बचा हुआ रेडिकल है वो क्या है, इससे रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करने से आपका क्या है, ये जो बी आर था ये आपका इधर ऐड हो जाएगा, मतलब कि बी आर रेडिकल आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन देंगे। सो दिस इज ए, और अल्कोहलिक क्वेच के प्रेजेंस में आपका क्या हो जाएगा।
एक आ, आ, क्या है, ये पहले प्रोटोन एक्सट्रैक्ट करता है और फिर बी आर को लीव कराता है। सो, अगर हम बात करें कि ये जो पोजीशन है, इधर पर जो प्रोटोन लगी हुई और इधर पे, वो इक्विवेलेंट पोजीशन है। सो, जो अल्कोहलिक OH है ये यहाँ से प्रोटोन लेगा और इस बी आर को हटा देगा। सो, इसने ये प्रोटोन लिया और ये अपना बॉन्ड बनाया और बी आर को हटा दिया, ठीक है। एक पॉसिबिलिटी तो ये है आपकी एल्कीन की। सो, ये आपके एल्कीन हो गया। एक दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि इधर से एक प्रोटोन ले और बी आर को हटा दे, तो दूसरी पॉसिबिलिटी जो है आपकी ये हो जाती, ठीक है। अब दोनों पॉसिबिलिटी में हम किसको मानेंगे, तो जो सेटजेफ एल्कीन कहती है उसमें जो greater number of alkyl groups जो मौजूद होते हैं उसको माना जाता है, ठीक है। सो इस वाली एल्कीन, एल्कीन आपकी ये है, सो इस पर एक एल्काइल ग्रुप, दूसरा एल्काइल ग्रुप, सो दो एल्काइल ग्रुप इसमें मौजूद है। इस वाली जी ये आपकी एल्कीन है तो एक एल्काइल, दो एल्काइल और तीन एल्काइल, सो ये वाला क्या हो गया आपका मेजर हो गया। तो सेटजेफ एल्कीन के अकॉर्डिंग आपका ये मेजर हो गया। सो ये दिस इज द बी. अब बी के बाद आपको करानी है रिएक्शन ऑस्मियम ओ फोर, मतलब ओ एस ओ फोर से रिएक्शन कराएंगे तो आप क्या बनेगा, आपका सी बनेगा। तो सी जो है वो क्या ओ एस ओ फोर जो है ये आपका क्या करता है, ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड जो है ये डाइऑल का फॉर्मेशन करता है और यहाँ पर आपका क्या है दो ओ एच ग्रुप आ जाएंगे, ठीक। ये आपका क्या हो गया, दिस इज सी. अब ये सी के ऊपर एच आई ओ फोर की रिएक्शन करानी, तो ये जो है आपका इससे एच आई ओ फोर की रिएक्शन कराएंगे तो मैं यहाँ से दोबारा से सी लिख लेता हूँ। सो ये जो आपका हो गया। अब एच आई ओ फोर की रिएक्शन आप जब कराएंगे, सो एच आई ओ फोर का फंक्शन क्या है कि जो वो करता है सी सी बॉन्ड की ब्रेकिंग, सी सी बॉन्ड जो है ब्रेक करता है, कहाँ पर, जहां पर दो ओ एच ग्रुप मौजूद होते हैं, तो सी सी बॉन्ड को ब्रेक करेगा और यहाँ से ये ब्रेक करके और इन जो एल्कोहल है इनको क्या करता है, ऑक्सीडाइज्ड कर देगा। सो प्रोडक्ट जो बनेगा वो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका ये है आपका प्रोडक्ट, मैं नीचे लिख दे रहा हूँ। सो अगर हम सीसी बॉन्ड की ब्रेकिंग करते हैं, सो और ये जो है आपका इस अल्कोहल को क्या है ऑक्सीडाइज्ड कर देगा, तो ये आपका अल्कोहल जो है ये आपका कीटोन में बदल जाएगा और ये जो है आपका एल्डिहाइड में बदल जाएगा, ठीक है। So this is the product, ठीक। और आपका इसको मैं दोबारा मतलब कि बहुत अच्छे से इसको दोबारा से लिख सकता हूँ कि ये हो गया और आपका ये, ये यहाँ पे C H O group. So this is the product. So ऐसा प्रोडक्ट जो है ये जो आपका डी है, डी आपका किस ऑप्शन में है, ये प्रोडक्ट जो डी, डी जो है आपका ऑप्शन नंबर डी में ही दिख रहा है। सो डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।